घर में जब पता चलता है आज Mashroom बन रहा है तो सुनते ही मुंह में पानी आ जाए। ये बहुत ही लाजवाब लगती है खाने में और इसे बनाना तो बहुत ही आसान है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे लिए हैं 500 ग्राम Mashroom. Mashroom को अच्छे से धो लेना है और बस इसे छोटे छोटे पीसेस में कट कर लें। वो अपने ऊपर है कितना आपको बड़ा छोटा रखना। इसमें डालेंगे छः चम्मच दही। दही बिल्कुल प्लेन होनी चाहिए, खट्टी नहीं। और जस्ट इसे मिला के साइड में रख देंगे। फिर हम यहाँ पे लेंगे एक कढ़ाई, इसमें डालेंगे पाँच से छः चम्मच जितना तेल। यहाँ पे मैं मस्टर्ड ऑयल यूज कर रही हूँ, आपको जो भी तेल पसंद है उसे यूज कर दें। यहाँ पे डालेंगे खड़े मसाले, दो लौंग, आधा चम्मच जीरा, दो हरी इलायची और एक इंच दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे। जीरा को चटकने देते हैं, तब तक प्याज को चॉप कर लेंगे फाइन और बस इसे ऐड कर देंगे। प्याज को मीडियम फ्लेम पे इसे एक से दो मिनट पका लेंगे, तब तक हम मसाले को रेडी करते हैं। तो प्याज को बस ऐसे चला के जस्ट छोड़ दें। यहाँ पे लहसुन लेंगे मिक्सचर जार में और हरी मिर्च लेंगे और इसका हम लोग थोड़ा सा पानी डाल के पेस्ट बना लेते हैं। इसे भी हम लोग ऐड कर देंगे प्याज के साथ। ऐसे भी थोड़ा सा भून लेते हैं ताकि लहसुन का जो कच्चापन है वो निकल जाए। तो एक मिनट इसे हाई फ्लेम पे पका लें, उसके बाद इसे फ्लेम लो कर दें। अब हम बनाएंगे ग्रेवी के लिए। तो ग्रेवी के मसाले हम यहाँ पे तीन टमाटर और सात से आठ काजू लेंगे। इसे बिना पानी डाले इसे पेस्ट बनाना है और इसे भी हम लोग प्याज में ऐड कर देंगे और इसे भी एक मिनट तक पका लेंगे, या तो जब तक तेल सेपरेट होता है। तो देखिए किनारे से तेल छोड़ने लगा। तो अब हम इसमें मटर ऐड करेंगे और मैरिनेशन किया हुआ Mashroom. तो मटर मैं फ्रोज़न यूज कर रही हूँ, तो पानी को बस उबाल लिया और उसमें डाल दिया बस, और इसे हम लोग सब्जियों में ऐड कर देते हैं। Matar Mashroom बहुत ही लाजवाब लगती है। इस तरीके से बनाएंगे ना तो आपको सब्जियां बहुत पसंद आएगी। तो जस्ट इसे मिला दें और छोड़ दें। तो देखिए Mashroom ने कितने सारे पानी छोड़ दिए। तो यहाँ पे हम मसाले ऐड करेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, डेढ़ चम्मच जितना यहाँ पे जीरा पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और स्वाद के अनुसार नमक ले लेंगे और सभी को अच्छे से मिला देंगे डालने के बाद। तो मसाले Mashroom सभी को अच्छे से एक से डेढ़ मिनट तक इसे पका लेंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पे। और बस फिर इसमें हम लोग पानी ऐड करेंगे। मसाला थोड़ा सा इसका अपना एक अरोमा आने लगे तब हम पानी को ऐड करेंगे। तो यहाँ पे एक चम्मच हम Garam masala पहले ऐड कर दिए, वो वीडियो स्किप हो गई है। और इसमें हम पानी डालेंगे, तो जितना आपको ग्रेवी चाहिए उसी के अकॉर्डिंग पानी डाल, हम बस इसे जस्ट मिला देंगे। और इसे इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा Kashuri methi, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। धनिया पत्ता है तो वो भी ऐड कर दें। इसे कवर करके पाँच मिनट लो फ्लेम पे पका लें। तो देखिए matar Mashroom के सब्जी बन के तैयार है। तो इसे गर्मा गर्म सर्व करें, नान पराठे या राइस किसी के भी साथ के बहुत ही लाजवाब लगने वाली है। और जिसे नहीं पसंद वो भी अगर इस तरीके से बना कर देंगे ना तो उंगलियां चाटते रह जाएंगे, बहुत ही अमेजिंग लगने वाली। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ओके, एंड लोगों तक शेयर करें ताकि उन्हें भी बेनिफिट।